कुछ दिनों पहले ही धर्मा प्रोडक्शन ने अपनी फिल्म धड़ की घोषणा की थी, जिससे जाह्ववी कपूर और ईशान खट्टर डेब्यू करने वाले हैं। जी हां, यह फिल्म कई मायनों में काफी खास है। यह मराठी ब्लॉकबस्टर रोमांटिक फिल्म सैराट ऑफिशियल हिंदी रीमेक है। एक पूजा के साथ फिल्म की शूटिंग शुक्रवार से शुरू हो चुकी है और सेट से ईशान जाह्ववी के पहले शॉट की तस्वीर भी रिलीज की गई है। कोई शक नहीं कि दोनों कलाकार अपनी डेब्यू फिल्म में कमाल करने वाले हैं। करण जौहर के बैनर तले बन रही इस फिल्म का निर्देशन शशांक खेतान कर रहे हैं, जिन्होंने इस साल बद्रीनाथ की दुल्हानिया जैसी सुपरहिट फिल्म दी है। बता दें, धड़क धड़क 6 जुलाई 2018 को रिलीज होगी, लेकिन अभी से ही फिल्म का जमकर प्रमोशन शुरू कर दिया गया है। सैराट की रीमेक सैराट की कहानी हॉनर किलिंग पर आधारित थी, लिहाजा यहाँ भी हमें वैसा ही कुछ देखने को मिलेगा। कैसे दो प्यार करने वाले सभी मुसीबतों को पार करते हैं। डेब्यू फिल्म। इस फिल्म के साथ श्रीदेवी की बेटी और शाहिद कपूर के भाई डेब्यू कर रहे हैं, लिहाजा करण जौहर इसे सुपरहिट करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। एक साथ तीन फिल्में खबरों की की माने तो जाह्नवी करण जौहर की एक दो नहीं तीन फिल्मों का हिस्सा होंगी और अगर ऐसा होता है तो वाकई जाह्ववी कपूर आते ही बॉलीवुड में छा जाएंगी। धड़क से उम्मीदें इस मराठी फिल्म में आकाश थोसर और रिंकी राजगुरु ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। वहीं इस फिल्म का अंत बहुत ही ट्रैजिक है, लिहाजा धड़क से भी लोगों की उम्मीद काफी ज्यादा है। करण जौहर की फिल्म आपको बता दें कि इससे पहले भी कई बॉलीवुड स्टार ऐसे हैं जिनका डेब्यू करण जौहर की फिल्मों से हुआ है और आज काफी बुलंदियों पर हैं। आलिया भट्ट से लेकर वरुण धवन इस लिस्ट में शामिल हैं। धड़क धड़क के प्रोड्यूसर करण जौहर हैं, जबकि डायरेक्शन कर रहे हैं शशांक खेतान, जिन्होंने इससे पहले हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया और बद्रीनाथ की दुल्हनिया का निर्देशन किया है। देखना दिलचस्प होगा कि करण जौहर इस रीमेक को सुपरहिट बनाने में कहां तक सफल हो पाते।